यह जो मेरे पास में 3-phase motor है इस motor के लिए मुझे starter बनाना है और इस motor को चालू और बन करने के लिए condition यहाँ पर यह है कि यदि मैं इस foot switch को केवल एक बार प्रेस कर दूँ तो motor on हो जाए उसके बाद इसको बन करना हो यदि मुझे तो इसी foot switch को मुझे दुबारा से प्रेस करन पड़ेगा यानि केवल एक बार इसको प्रेस करने से motor चालू हो जाएगा और दुबारा से इसको प्रेस करने से motor हमारा off हो जाएगा तो किस प्रकार से इस starter को बनाएंगे चलिए सीख लेते हैं तो जैसे कि मैंने आपको इंट्रो में बताया कि जो मेरे पास में 3-phase motor है इस ein dr muchos motor को मुझे चालू और बन करना है और जैसे कि आपको मालूम है किसी भी 3-phase motor को चालू और बन करना हो तो उसके लिए हम contactor का इस्तमाल करते हैं तो यहाँमेरे पास में एक contactor है इसके अलावा यह जो मेरा इस contactor को चालू करने के लिए मैं यहाँ पे foot switch का इस्तमाल करूंगा नॉर्मली क्या होता है कि foot switch को जब हम प्रेस करते हैं तब तक हमारा contactor on रती है और इसको release करने के बार contactor off हो जाएगा लेकिन यहाँ पर हमारा condition अलग है इसी foot switch के द्वारा हमें contactor को चालू करना है और इसी के द्वारा इसको बन करना है तो इस काम को पूरा करने के लिए आपको एक pulse relay का इस्तमाल करना पड़ेगा यह जो device आप देख रहे हो इसको हम कहते हैं pulse relay देखी दोस्तों जो pulse relay होता है उसका काम यह होता है कि यदि उस relay को हलका सा भी एक pulse signal मिलता है तो उस condition में इसके contact को change कर देगा माल लिजे कि अभी के time पे यह off condition में है आप देख सकते हो यहाँ पर यह वाला switch है वो नीचे की तरफ है यानि कि off है यदि आप इसको pulse signal दोगे तो यह on हो जाएगा इस relay को जो आपने signal दिये थे वो signal remove करने के बाद भी यह relay आपका on condition में रहेगा यह relay आपका तब तक on रहेगा जब तक कि आप इसको दुबारा से signal generate ना करो जैसे आप इसको signal generate करोगे यह off हो जाएगा यानि कि आप यहाँ पे कह सकती हो कि यदि इस pulse relay को हम केवल एक signal देते हैं फिल हार के time पे signal देने के लिए हम यहाँ पे foot switch का इस्तमाल करेंगे केवल इसको press करेंगे एक बार तो यह relay on हो जाएगा और दुबारा से इसको press करने पे relay off हो जाएगा तो इसी relay का इस्तमाल करके हम इस contactor को चालू और बन कर देंगे तो इस motor को चालू और बन करने के लिए जो हम starter बनाएंगे इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारा MCB है MCB के जिस point पे हमें face supply मिलेगा उस point के साथ में आप एक wire को connect कर दीजेगा अब इस wire से जो power supply जाएगा वो जाएगा आपके foot switch में यानि कि foot switch को आपको face supply देना है आप चाहें तो neutral supply का भी controlling कर सकती हो मैं अभी के time पे face supply का ही controlling करूंगा float switch का जो wire है उसमें आप देखोगे total 3 wire दिया गया है जिसमें से एक common, एक ano और एक NC है तो आपको यहाँ पे identify करना है कि आपको कौन से wire का इस्तमाल करना है तो identify करने के लिए आप multimeter का इस्तमाल कर दीजेगा मैं यहाँ पे multimeter को continuity position पे लगा दिया इसके बाद multimeter के probe को दो turngle के साथ connect कर दीजेगा अभी के time पे कोई भी beep का आवाज नहीं आ रहा है अब यदि मैं इसको प्रेस करूँ तो आप देखोगे यहाँ पे beep का आवाज आने लगा इसको release करने पे off हो गया फिर से प्रेस किया beep का sound आने लगा यानि कि हमें इन दो contact का इस्तमाल करना इस relay को चालू करने के लिए इस starter का condition यह है कि हम foot switch को यदि प्रेस करें आनो contact वाली wire इस wire के साथ में एक wire को मैं connect कर दूँगा मैंने यहाँ पे इस wire को connect कर दिया अब इस wire से जो power supply जाएगा वो power supply जाएगा इस relay को चालू करने के लिए तो इस relay का जो A1 terminal होगा A1 terminal यहाँ पर है तो इस terminal के साथ मैं इस wire को connect कर दिया इस प्रेकार से अब इस relay का जो A2 terminal है इस पे मुझे neutral power supply प्रोबाइड करना है तो MCB के neutral terminal से एक wire को connect करके ले जाऊंगा और इसको ले जाके इस relay के A2 terminal के साथ इस wire को connect कर दूँगा तो इस relay को चालू करने के लिए हमने connection कर दिये अब यह जो conductor है इसको on करने के लिए हम connection कर देते हैं तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि यह जो relay है इस relay का जो ano contact है आप देख सकते हैं यहाँ पर दो ano contact है और दो nc contact है यहाँ पर symbol बनाए गया है तो इस relay का जो एनो contact है उसके द्वारा इस conductor को चालू करने के लिए connection कर देते हैं तो मैं क्या करता हूँ कि जो MCB है MCB के जिस point पे neutral supply connect किया गया है उसी point पे एक और wire को connect कर देता हूँ और इस wire के दूसरे सीरे को ले जाके इस relay के एनो contact के साथ connect कर देता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने चाल नमबर टर्मिनल के साथ इस wire को connect कर दिया अब इस relay का जो दूसरा एनो contact है उस contact के साथ मैं मैं एक wire को ले जाके connect कर दूँगा यानि कि face supply को मैं provide कर दूँगा तो इस relay के input terminal पे हमने incoming power supply connect कर दिये अब जब हमारा relay on होगा तो output terminal पे power supply provide करेगा तो मैं यहाँ पे एनो contact के साथ face supply वाले wire को connect कर दूँगा और इस wire को ले जाके contactor के A1 terminal के साथ connect कर दूँगा आप देख सकते हो यहाँ पर contactor का A1 terminal यहाँ पर रहे इस wire से हमें neutral supply मिलेगा तो इसको ले जाके contactor का A2 terminal है यहाँ पर A2 terminal है तो इस terminal के साथ हमने इस wire को connect कर दिये face supply यहाँ से मिल जाएगा और neutral supply इसको यहाँ से मिल जाएगा face और neutral supply मिलने के बाद हमारा contactor on हो जाएगा तो ये जो starter इसको चालू और बन करने के लिए control wiring complete हो गया इसके अलावा इस motor को चालू और बन करने के लिए हमें power wiring करना था तो मैंने यहाँ पे directly power wiring कर दिया आपको simply क्या करना होता है कि जो आपका 3 phase का power supply है उसको लाखे contactor के power terminal के साथ connect कर दिजेगा उसके बाद motor का जो cable होगा उस cable में आपको 3 wire मिलेगा उन 3 wire को लाखे contactor के output power terminal के साथ connect कर दिजेगा के बाद आपको इतना ही connection करना होगा अब यदि मैं इस MCV को on कर दूँ MCV को on करने के बाद यदि मैं इसको press करूँ तो यहाँ पर कुछ problem हो रहा है यह relay on होड़ियर लेकिं contactor on नहीं हो रहा है थोड़ा सा wiring में mistake के चेक कर लेते हैं इसको मैं off कर देता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर चेक करता हूँ कि contactor क्यों नहीं on हो रहा है यहाँ पर face supply सही है neutral supply तो मैंने यहाँ पर इस relay का NC contact इस्तमाल कर लिया no contact मुझे इस्तमाल करना था तो इसको मैं यहाँ से थोगा सा रिमूब कर देता हूँ इस वार को यहाँ से रिमूब किया और no contact के साथ connect कर दिया देखे छोटा सा mistake किया जिसके वज़े से मेरा starter on नहीं हो पाया तो जब भी आप कभी control wiring करो तो हमेशा wiring को ध्यान मेर के और एक बाद चेक कर लिजेगा चालू करने से पहले तो यहाँ पे हमारा पूरा connection हो चुका है अब यहाँ मैं control MCV को on करूँ उसके बाद यहाँ मैं इस switch को प्रेस करूँ तो आप देखो कि फूरर स्विच को प्रेस करने के बाद इस रही मोर्टर OFF हो गया तो दोस्तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए चैनल पे नहे हो तो सब्सक्राइब कर लिजिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद